गाइस, आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि 200 Watt Solar panel से हम डायरेक्ट कौन-कौन से लोड जो है चला सकते हैं। मतलब कि 200 Watt Solar panel अगर हम खरीदते हैं तो हम कौन-कौन से इलेक्ट्रॉनिक उपकरण चला सकेंगे। यहाँ पर डायरेक्ट चलाने का मतलब है कि हमें डीसी उपकरण ही चलाना पड़ेगा। अगर हम कोई एसी उपकरण चलाते हैं तो डायरेक्ट उसको हम नहीं चला सकेंगे। तो यही हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि अगर आपको कोई, अगर आपके पास कोई 200 वाट का solar है या फिर आप 200 Watt Solar panel खरीदना चाहते हो और आप जानना चाहते हो कि 200 Watt Solar panel से हम कौन-कौन से उपकरण चला सकेंगे, तो ये वीडियो आप बिना स्किप किए ही लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। देखिए गाइस, अगर आप कोई एसी उपकरण चलाना चाहते हो, जैसे कि टीवी हो गया, जैसे कि टीवी तो हमारा कोई डीसी होता नहीं है, अगर आप टीवी को चलाना चाहते हो तो उसके लिए मार्केट में एक छोटा सा कन्वर्टर अवेलेबल है जो कि आसानी से आपको 150 से रेंज में स्टार्ट हो जाता है और आप ऊपर तक कितना तक जा सकते हो आपको मिल जाएगा और आपकी टीवी को चला सकेगा। उसका यही काम होता है कि वो डीसी करंट को एसी में प्रोवाइड कराएगा। अगर उसकी 50 वाट की मैक्सिमम कैपेसिटी है तो वो उसकी प्राइस होगी 150। अगर आप 200 वाट की कोई खरीदना चाहते हो तो उसकी प्राइस होगी 350 से 400 रुपये तक। तो टीवी चलाने के लिए आप आराम से 50 वाट से लेकर के 100 वाट तक का आप कोई कन्वर्टर परचेस कर सकते हो, तब दोस्तों आप अपना टीवी जो है वो चला पाओगे। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि कैसे आपको कनेक्शन करना है और कौन से कौन से उपकरण आप चला पाओगे। देखिए गाइस, जो डीसी उपकरण होती है, जैसे कि डीसी मार्केट में एलईडी बल्ब भी आ चुकी है, डीसी सीलिंग फैन भी आ चुका है, डीसी कूलर भी आ चुका है। और नॉर्मली जो हमें हमारे घर में रिक्वायरमेंट होती है वो सबसे ज़्यादा होती है लाइट की, दूसरे नंबर पे आती है फ़ैन की। तो फ़ैन और लाइट तो आसानी से मिल जाएगा डीसी में, यहाँ पर कूलर भी हम चाहें तो खरीद सकते हैं। तो यहाँ पर जो हम नॉर्मल अगर हम कोई फ़ैन चलाते हैं, जो कि चाहे हम टेबल फ़ैन चलाएं या फिर कोई सीलिंग फ़ैन चलाएं, तो उसकी मैक्सिमम कैपेसिटी होती है यहाँ पर तीस तीस वाट से लेकर के 50 वाट तक का। डीसी में देखिए दोस्तों, इसकी वाट जो है वो कम होती है, 30 वाट का भी मिल जाएगा आपको सीलिंग पंखा, 50 वाट का भी मिल जाएगा। देखिए दोस्तों, चाहे अगर आप कोई छोटा वाला टेबल फैन लेते हो तो आधा एम्पियर, एक एम्पियर, डेढ़ एम्पियर उसकी मैक्सिमम लोड होती है। मतलब दोस्तों 6 वाट, 12 वाट, 18 वाट, 25 वाट इस तरह के होती है छोटे से अगर हम टेबल अगर हम टेबल फैन कोई लेते हैं तो। वही अगर हम एलईडी बल्ब की बात करें तो हम आसानी से 5 वाट का भी बल्ब को कनेक्ट कर सकते हैं या फिर 9 वाट का भी बल्ब को कनेक्ट कर सकते हैं, 20 वाट बल्ब को भी कनेक्ट कर सकते हैं। इसमें भी दोस्तों डिपेंड करता है कि हमारे पास कितने वाट की बल्ब है। तो यहाँ पर हम मान के चलते हैं कि अगर हम 9 वाट का बल्ब जलाना चाहते हैं, दो सीलिंग दो सीलिंग फ़ैन चलाना चाहते हैं, एक टीवी चलाना चाहते हैं और एक कूलर चलाना चाहते हैं, तो ये सारा डिवाइस जो है वो हमारे 200 Watt Solar से चलेगा कि नहीं चलेगा, ये हम आपको बताते हैं। तो इसका कैलकुलेशन कैसे करना है हम आपको पहले बता दे रहे हैं।
देखिए गाइस, अगर हम 5 वाट का कोई बल्ब जलाना चाहते हैं वो भी 5 पीस, तो यहाँ पर 25 वाट टोटल हो जाता है और हमारे solar panel की जो कैपेसिटी है वो 200 वाट की है। 200 वाट एग्जैक्ट वो आउटपुट सप्लाई नहीं करेगा, अगर तेज़ धूप निकलता है तो वो 180 वाट आउटपुट सप्लाई करेगा। तो 180 वाट में ही हमें देखना होगा कि हम कौन-कौन से उपकरण चला सकेंगे। अगर हम 5 एलईडी बल्ब चलाते हैं तो 25 वाट का हो जाता है। अगर हम कोई सीलिंग फ़ैन चलाते हैं तो हमारा एक सीलिंग फ़ैन लगभग 30 वाट से लेकर के 50 वाट के बीच में आता है, तो हम यहाँ पर 50 वाट ले लेते हैं। ठीक है गाइस, अब यहाँ पर अगर हम कोई टीवी चलाना चाहते हैं, जैसे कि अगर हमारे पास कोई 32 इंच एलईडी टीवी है तो हमारा जो टीवी होती है वो मैक्सिमम 50 वाट तक की होती है। तो हम कन्वर्टर अगर यूज़ करते हैं तो 10 वाट एक्स्ट्रा खर्च होगा हमारा इलेक्ट्रिसिटी। तो यहाँ पर हम 60 वाट इसको भी ऐड कर लेते हैं। और जब इसके बाद हमें क्या ऐड करना था, हमें एक कूलर ऐड करना था। तो अगर हम कोई डीसी कूलर परचेस करते हैं तो उसकी मैक्सिमम जो कैपेसिटी होगी 50 वाट की नॉर्मल साइज में आपको कूलर देखने को मिल जाएगा। तो अगर हम 50 वाट का कोई कूलर लेते हैं तो हमारा टोटल हो जाता है एक सौ पचासी वाट। अगर हमारा solar panel खूब तेज धूप निकलता है तो 180 वाट आउटपुट सप्लाई करेगा, जिसमें हम आराम से 5 एलईडी बल्ब जला सकेंगे, एक कूलर चला सकते हैं, एक फ़ैन चला सकते हैं और एक टीवी चला सकते हैं बड़ी ही आसानी से। अब यहाँ पर अगर आपका लोड कुछ ज़्यादा है तो आप उसके लिए क्या कर सकते हो, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से solar panel बढ़ा भी सकते हो। और जैसे कि दोस्तों अगर आप कोई सीलिंग फ़ैन बढ़ाना चाहते हो, लाइट्स बढ़ाना चाहते हो, तो आप solar panel एक सौ वाट का भी अलग से खरीद के ऐड कर सकते हो। लेकिन दोस्तों मैं कभी भी रिकमेंड नहीं करूँगा कि आपको डायरेक्ट solar panel से कनेक्ट करने का। देखिए अगर आप कोई एक छोटा सा डिवाइस, जैसे कि अगर आप 5 एलईडी बल्ब सिर्फ जलाना चाहते हो अपने solar panel से, जैसे कि डायरेक्ट सोलर से अगर आप 5 सिर्फ एलईडी बल्ब जलाना चाहोगे तो आपका वो एलईडी बल्ब जो है वो खराब हो जाएगा। अब हम आपको बताते हैं क्यों। देख, देखिए हमारा solar panel जो है मैक्सिमम 20 से 22 वोल्ट तक क्रिएट आउटपुट सप्लाई भेजेगा हमारे पांचों बल्ब के लिए, लेकिन उसमें एम्पियर बहुत ज़्यादा मिलेगा, एम्पियर 10 एम्पियर मिलेगा। तो हमारा टोटल ये तो हमारा 5 बल्ब जो है, सारे पांचों बल्ब मिलके 5 एम्पियर की भी नहीं होती हैं, 5 बल्ब जो है मिलके 1 एम्पियर की लगभग में हो जाती हैं, लेकिन आउटपुट हमें कितना मिल रहा है, 10 एम्पियर। तो इस वजह से हमारा वो पांचों एलईडी, एलईडी बल्ब जो है वो ख़राब हो सकता है। तो इसलिए आपको कोई भी उपकरण जो है अपने solar panel से डायरेक्ट नहीं कनेक्ट करना है। कोई भी दोस्तों डिवाइस आप कनेक्ट कीजिएगा अपने solar panel से तो वो आपका जितने वाट का solar panel है उतने वाट का वो एक उपकरण होना चाहिए। जैसे कि आपका उप, जैसे कि आपका solar panel 200 वाट का है तो आपके पास जो भी उपकरण है वो 200 वाट की होनी चाहिए। जैसे कि अगर आप कोई एक कूलर चलाते हो तो वो कूलर जो है आपका 200 वाट का होना चाहिए, तभी वो डायरेक्ट चल सकेगा। अगर आपका solar panel 200 वाट का है और आपका कूलर जो है मात्र 100 वाट का है तो उस समय अगर आप कनेक्ट करोगे डायरेक्ट तो आपका कूलर जो है वो ख़राब हो जाएगा, ये गारंटी है। तो इससे बचने के लिए हमें एक बैटरी भी खरीदनी पड़ेगी। यहाँ पर हम इन्वर्टर के बारे में बात नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ बैटरी के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर हमें एक, अगर हम 100 एम्पियर की कोई बैटरी परचेस कर लेते हैं तो हमारा काम चल जाएगा। जैसे कि हमारा solar panel कंट्रोलर के होते हुए हमारी बैटरी को चार्ज करेगा ये, और हम अपने कोई भी उपकरण को चलाना चाहते हैं तो हम अपनी बैटरी से कनेक्ट करके चला सकेंगे। अगर हमें चलाना है, कुछ ज़्यादा भी लोड चलाना है तो हम ज़्यादा लोड भी चला सकते हैं। जैसे कि हमें 180 वाट से भी ज़्यादा का नीड है, लोड चलाने की ज़रूरत है तो हम 200 वाट तक भी चला सकते हैं लोड, 250 वाट तक का भी लोड चला सकते हैं। लेकिन अगर हमें ज़रूरत है 100 वाट लोड ही चलाने का, 50 वाट लोड चलाने का, तो हम 50 वाट भी चला सकेंगे। और बाकी हमारा solar panel अगर 180 वाट आउटपुट सप्लाई करेगा तो 50 वाट को छोड़ करके बाकी जितना भी वाट बच जाता है वो हमारी बैटरी में आकर के स्टोर रहेंगी। तो बैटरी लेने से ये बहुत बड़ा फ़ायदा है। तो अगर आप बैटरी लेते हो तो सबसे बड़ा फ़ायदा तो यही है, आपके नीड के अनुसार आप अपने आप अपने हिसाब से लोड को चाहे तो कम से कम लोड का भी इस्तेमाल कर सकते हो और ज़्यादा से ज़्यादा लोड का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो इस तरह से हमने आपको बता दिया कि 200 Watt Solar panel से आप कौन-कौन से डिवाइस को चला सकोगे। ठीक है गाइस, आशा करता हूँ इस वीडियो में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट ज़रूर करें। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ लाइक करके चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें।